सो फाइनली वो दिन बहुत करीब आ गया है, बहुत करीब आ गया है, जो आपके लिए बहुत ज़रूरी है। और जब कोई चीज़ बहुत ज़रूरी होती है तो उसका दबाव होना बहुत ही आम बात है। तो इस वीडियो के माध्यम से मैं आपको ये बताने की कोशिश करूँगा कि आखिरी चार दिनों में क्या करना चाहिए, क्या नहीं करना चाहिए। साथ ही साथ मेरा मकसद यहाँ पर आपको पढ़ाने का नहीं है, राइट, कि कौन सा कंटेंट पढ़ें, मैथ में क्या पढ़ें, रीजनिंग में क्या पढ़ें, जीए में क्या पढ़ें, नहीं, मैं इसकी बात करने नहीं आया हूँ। लेकिन अगर आपको एग्जाम में एक अच्छी परफॉर्मेंस देनी है तो बहुत सारी चीज़ें हैं जो करने की आवश्यकता होती है। आपने खूब पढ़ाई करी है, खूब मेहनत करी है, जैसी भी तैयारी है, अब उसके साथ आपको सबसे बेहतरीन प्रदर्शन करना है, ये बहुत ज़रूरी होता है। हार ना मान के एग्जाम में बेस्ट करना, जो भी आपकी काबिलियत है, क्योंकि सबसे बड़ा अन्याय क्या हो सकता है आपका अपने साथ, वो अन्याय यही है कि आप अपनी काबिलियत के हिसाब से एग्जाम में प्रदर्शन ही ना कर पाएं। और अक्सर ऐसा बहुत बच्चों के साथ होता है जो बाद में आकर ये बोलते हैं कि यार जितना आता था मुझे उस तरह का मैं वहां पर एग्जाम में नहीं कर पाया क्योंकि मैं घबरा गया या अन्य कारणों की वजह से। तो मेरी कोशिश है कि आपको कुछ बातें बताने की कि जिन बातों का आपको ख्याल रखना है, जो उतने ही महत्वपूर्ण है जितना महत्वपूर्ण शायद आपकी साल भर की मेहनत है। क्योंकि ये आखिरी के चार दिन वो दिन है ना कि अगर इनमें आपने सही से एग्जीक्यूशन नहीं किया तो सारी चीजें बिगड़ सकती हैं, राइट। तो जरा इस वीडियो को इत्मीनान से देखें, आप चाहें तो इसको टू एक्स पे देख सकते हैं, उसमें कोई तकलीफ नहीं है। तो चलिए शुरुआत करते हैं और बात करते हैं। तो देखिए, सबसे पहले तो it's okay to be nervous. जैसे कई बार क्या होता है कि नर्वसनेस जो होती है ना, कि कोई भी बड़ा कार्य आप करेंगे तो नर्वस हमेशा होंगे, हमेशा। कोई भी बड़ा दिन होगा, जैसे मान लिया आपको कभी भी एक पब्लिक स्पीकिंग इवेंट में जाना हो तो थोड़ी नर्वसनेस होती है। जैसे अभी मुझे कुछ दिनों बाद एक टेडेक्स टॉक में जाना है, अब वहां पर जो मैं स्टेज पे जब जाऊंगा तो थोड़ी नर्वसनेस होती ही होती है, ऑल्दो वो झलके ना, पर होती है। जब भी मैं किसी स्पीकिंग इवेंट में जाता हूं तो थोड़ी सी नर्वसनेस मुझे होती है, और ये शुरुआत से है। शुरू में तो स्टेज पे जाने में ही बड़ी घबराहट होती थी, बाद में अब उतनी दिक्कत नहीं है, मैं हमेशा किसी भी स्टेज में जाके कितने भी लोगों के बीच में बोल सकता हूं, बट थोड़ी नर्वसनेस होती है कि इतने सारे लोग बैठे हैं, सुनने आए हैं, तो बड़ी जिम्मेदारी होती है कि उनके लिए कुछ वैल्यू डिलीवर करें। तो नर्वसनेस होना एक आम बात है, it's okay to be nervous.
नॉट ए प्रॉब्लम. तो आप इसको ऐसे ना देखें कि मैं थोड़ा सा नर्वस क्यों हूँ, आइडियल स्टेट होना चाहिए कि बिल्कुल चिंता नहीं हो, बिल्कुल नर्वसनेस नहीं हो, ऐसा होता नहीं है। क्योंकि जब बहुत कुछ दांव पे लगा होता है ना, तो नर्वसनेस होना आम बात है। लेकिन इस नर्वसनेस के पीछे बहुत ज्यादा घुस के सोचना नहीं है, क्योंकि अगर आप बहुत ज्यादा उसी उसी में घुस जाएंगे और उसको करेक्ट करने के लिए उसके बारे में सोचेंगे कि ऐसा क्यों हो रहा है मेरे साथ, तो चीजें और बिगड़ जाती हैं। वो और आप जितना घुसोगे उतना ही प्रॉब्लम होगी। तो बेहतर है इससे हट के अपना पढ़ाई पे ध्यान दें, रिवीजन वगैरह करते रहें। नर्वस होना आम बात है, इसके लिए किसी और से आपको कोई सलाह लेने की आवश्यकता नहीं है। स्लीप, नींद का मसला जो है गंभीर हो जाता है एग्जाम पे टाइम पे। मैं भी जब आईआईटी की प्रिपरेशन करता था तो मेरे साथ ये एक समस्या रही है हमेशा कि नींद का आना एग्जाम के टाइम पे कम हो जाता था और कई बार मैं खुद जबरदस्ती अपने आप को सोने नहीं देता था कि मुझे ज़्यादा पढ़ाई करनी है। तो देखिए, एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, नींद के बारे में मेरा काफ़ी शोध है। शोध का मतलब ये नहीं कहूँगा कि मैंने कोई वैज्ञानिक शोध करी है, लेकिन हाँ, मैंने नींद को लेके काफ़ी ज़्यादा खुद को ऑब्जर्व किया है over a long period of time, और काफ़ी कुछ इंसाइट्स मेरे पास हैं जो पर्सनल एक्सपीरियंस के साथ मुझे मिले हैं, मैं आपको वो शेयर करना चाहता हूं। पहली बात तो ये कि स्लीप जो एग्जाम टाइम पे आपकी डिस्टर्ब हो जाती है, उसका मुख्य कारण ये भी होता है कि हम थोड़ा एजिटेटेड स्टेट ऑफ माइंड में होते हैं। एजिटेटेड का मतलब आपके वो दिन नहीं है जहां पर आप बहुत रिलैक्स्ड हो, क्योंकि एग्जाम बहुत करीब है, डेट मालूम है कब एग्जाम है, परीक्षा है, इतनी सारी चीजें हैं, तो माइंड जो है एक एजिटेटेड स्टेट में रहता है, इसलिए नींद का आना थोड़ा मुश्किल होता है। दूसरा, इस समय हम सोना भी चाहते हैं तो हम खुद पर सोने का दबाव भी बनाते हैं, जैसे हम अपने आप को ये विचार देते हैं कि आज चलो सो लेटने लेटते हैं और सोचते हैं कि जल्दी से नींद आए, जल्दी से नींद आए, जल्दी से नींद आए, और इस चक्कर में नींद नहीं आती है। तो पहले तो नींद को समझना जरूरी है कि नींद क्या है। स्लीप जो है ना, नींद, ये आप सोते नहीं हो, सोना होता है, समझना। देर आर नेचुरल प्रोसेसेस जहां पर आपको एफर्ट नहीं डालना है। अगर आप एफर्ट डालोगे तो बल्कि आप उसको डिस्टर्ब कर रहे हो। तो नींद की जो प्रक्रिया है ये मनुष्यों में कब से शुरू होती है? जब गर्भ धारण होता है ना, फीटस स्टेज में, तो वहां पर आप जो नौ महीने का जो पीरियड होता है उसमें भी खूब सोना होता है। There are lot of sleep. वो जो आ, माता जी के पेट के अंदर भी ना हम लोगों ने बहुत सोया है। तो नींद की जो प्रक्रिया है ये बहुत कॉमन है, ये नॉलेज का विषय नहीं है, ये नेचुरल है। नींद आती है, छोटा बच्चा होता है जब बर्थ होती है, आपने देखा होगा खूब सोता है वो, ठीक है। तो नींद की प्रक्रिया बहुत आम है, नींद के बारे में सोचने की जरूरत नहीं है, ये अपने आप होता है।
अब गड़बड़ी क्या होती है जब हम इसके बारे में सोचना शुरू करते हैं। When we start thinking about sleep, आप कभी भी रात को लेटिए और सोचिए कि मुझे सोना है, मुझे सोना है, मुझे सोना है, मुझे सोना है, मुझे जल्दी सोना है, मुझे जल्दी सोना है, आपको नींद नहीं आएगी। आप उस प्रोसेस को डिस्टर्ब कर रहे हो। नींद लाने के लिए आपको करना क्या होता है, बिस्तर पे लेटिए, रिलैक्स हो जाइए, and once you create that environment then sleep happens. Sleep is a natural process. तो इसको ज़्यादा डिस्टर्ब मत करिए, बहुत ज़्यादा अपने आप को फोर्स मत करिए सोने के लिए, because the moment you force, आप उसको डिस्टर्ब कर रहे हैं। समझ रहे हो कि नहीं? इसको करने की कोशिश मत करिए, आप इसको कर नहीं सकते हो, ये करने वाली चीज नहीं, it's not action, it happens, it's natural. And you have been sleeping very efficiently since last twenty years, right और रॉन्ग? आप पिछले बीस वर्षों से बहुत एफिशिएंटली सो रहे हो, तो एकाएक क्यों दिक्कत हो रही है? क्योंकि there is some problem, because we are creating that problem, we are the problem, हम नींद के बीच में आ रहे हैं। तो what is very important that first वो एम्बियंस क्रिएट करना, and then don't think too much about sleep. The more you think the less chances are that you will be able to sleep better. तो थोड़ा सा इस बात का ख्याल रखिए। कुछ बातों का ख्याल रखना है नींद के लिए, क्योंकि नींद बहुत ज़रूरी है। आपको पता है आपके मेमोरी फंक्शनिंग में कि आपका मेमोरी बेहतर होता है नींद से, आपको पता ही है। अब यहाँ बात मेमोरी का नहीं है, यहाँ बात है एक्सेस का। कम नींद अगर लेते हो तो आपको एक्सेस में प्रॉब्लम आती है, समझ रहे हो कि नहीं? अगर आपने नींद प्रॉपर नहीं ली है, माइंड रिलैक्स नहीं है, तो जब आपको चीजें रिकॉल करनी होंगी, क्योंकि एग्जाम में तो सब कुछ रिकॉल करना है, when you want to recall things it will be messy. वो रास्ता समझ लो कि साफ नहीं है, क्योंकि नींद नहीं है, रिलैक्स नहीं है। It's like somebody who hasn't slept slept is driving. कोई सोया नहीं है, वो ड्राइव करने की कोशिश कर रहा है, right? There will be problem, challenges. तो ये बहुत ज़रूरी है कि एग्जाम टाइम पे नींद अच्छी हो। दो थोड़ा बहुत डिस्टर्ब होती है, दैट्स फाइन, उसको लेके बहुत ज़्यादा लोड नहीं लेना है, बट कोशिश ये करना है कि आप ज़्यादा पढ़ने के चक्कर में नींद कुर्बान ना करें। Believe me, if you sleep for seven eight hours even now, it's a good thing, it's not a bad thing. ठीक है, believe me, it's not a bad thing, क्योंकि एग्जाम में आप जितना रिलैक्स रहेंगे उतना ही रिकॉल फंक्शन बढ़िया होगा, उतनी ही ज़्यादा आप कम सिली Mistakes करेंगे। जो लोग नींद कुर्बान कर करके अभी दो दो घंटा सो के चार दिन पाँच दिन गुजारेंगे, वो एग्ज़ाम के दिन उसकी भरपाई हो जाती है, वो सिली Mistakes वगैरह करके जो वो एक्स्ट्रा कंटेंट पढ़ते ही भी हैं उसकी डिलीवरी नहीं हो पाती है। तो मैं इस बात को इसलिए इंपॉर्टेंस दे रहा हूँ बिकॉज ये इंपॉर्टेंट फैक्टर है, but again I am saying बहुत ज़्यादा दबाव मत लीजिए। सोने के पहले कुछ बातों का ख्याल रखना है। एक तो स्क्रीन को लिमिट कर दीजिए, राइट? तो लेट्स से आप सोना चाहते हैं ग्यारह बजे, तो आठ बजे के बाद आप स्क्रीन मत यूज़ करिए, आप बुक से पढ़ाई करिए, आप अपने नोट से पढ़ाई करिए। Do not use screen, first thing, very important.
ठीक है, क्योंकि ये स्क्रीन टाइम जो ब्लू लाइट्स उससे एमिट होती हैं, उसका डायरेक्ट कनेक्शन है हमारे you know the mind thinks कि हमें जगह रहना है, अलर्ट रहना है, क्योंकि जो हमारा नेचुरल एनवायरनमेंट रहा है, आपको पता है कि शाम होती है, सूरज की रोशनी चली जाती है काइंड ऑफ, बट अब हम आर्टिफिशियल लाइट एनवायरनमेंट में रहते हैं तो हमेशा आंखों में रोशनी जाती रहती है, and then phone you know direct blue light, तो इसको अवॉइड करने से डेफिनेटली आपको बेनिफिट मिलेगा, पहली चीज़ तो स्लीप का ख्याल आपको रखना है। अ, दूसरा एस्पेक्ट जो है स्लीप का कि अपने आप को उतना टाइम अलाउ करिए। लेट्स से आप बेड पे ही पाँच घंटे के लिए लेट रहे हैं तो कहाँ से आपको नींद आपकी पूरी होगी, नहीं हो सकती है ना। तो आपको लेट से अगर सात घंटे सोना है तो आपको एटलीस्ट कितना भी एफिशिएंट आप सोते हो तो साढ़े सात घंटे आपको बेड पे लेटना पड़ेगा, तभी आप सो सकते हो। तो वो भी कोशिश करिए कि आपका जो शेड्यूल है डेली वो इस तरह का हो कि नींद को प्रॉपर स्पेस दीजिए। आप नींद को कभी ये मत समझिए कि इसकी वजह से मुझे पढ़ने का समय कम मिल रहा है, जी नहीं, ये दो काम करता है। नींद में आपको पता है साइंटिफिक रिसर्च से ये मालूम चला है कि जो कुछ आप दिन भर पढ़ते हो, सीखते हो, ये परमानेंट लॉन्ग टर्म मेमोरी में ट्रांसफर होता है जब रात को आप सोते हो, अच्छी नींद लेते हो तो। और ये सब कई बार एक्सपेरिमेंट हुए हैं कि जो सात घंटे की नींद लेते हैं they, they perform better than those who sleep for six hours in terms of memory functioning, right, in terms of retaining the things. तो ये सब चीज़ें महत्वपूर्ण हैं, इनको समझना बहुत आवश्यक है। तो नींद पे, नींद की कुर्बानी मत करिए। मेरा सजेशन है सिंपली कि आप अच्छी नींद लो। देखो एग्जाम में जो होना है वो तो होगा ही, कितना भी चिंता कर ले नहीं होगा। तो be nervous, be little agitated, not a problem, but let's not, let's that not disturb your sleep. आप अपने आप को अगर सही एनवायरनमेंट देंगे, if you allow yourself to sleep, it will happen. Sleep is a natural process, ठीक है। आफ्टर दैट कुछ चीज़ें हैं जो फटाफट मैं आपके लिए बोलूँगा। अवॉइड लिखा हुआ है, यानी ये चीज़ें आपको नहीं करनी चाहिए। ओवर थिंकिंग मत करिए कि एग्जाम में होगा या नहीं होगा, मैं जो पढ़ के जा रहा हूँ वो आएगा या नहीं आएगा, वो चीज़ें आपके हाथ में नहीं है। जो चीज़ें आपके हाथ में नहीं है उसके बारे में ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है। तो जब भी ऐसे विचार पैदा हों, उमड़ रहे हों, ओवर थिंकिंग पैदा हो रही हो, तो आप, अ, आपको करना क्या है यार, अपने रिवीजन पे फोकस रहो, राइट। क्लोज योर आईज, थोड़ी डीप ब्रेथ लो और यही सोचना है आपको कि मुझे जितना आता है मैं उसको समेट के जाऊंगा और अपना बेहतर करने की कोशिश करूंगा। तो फालतू की बातें नहीं, दिमाग में जो भी नेगेटिव चल रहा है उसको चलने दो। जितना तूल दोगे उतना परेशान होगे, उतना तूल मत दो। यूट्यूब पर बहुत ज़्यादा समय मत गुजारिए, इसका दो कारण है। एक तो, अ, जब आप यूट्यूब पर समय गुजार रहे हैं तो आप कहीं ना कहीं स्क्रीन से कंटेंट को कंज्यूम कर रहे हैं। तो मैंने ये नहीं बोला कि बिल्कुल मत यूज़ करिए, लेकिन don't spend too much time. ये वो समय है जब आपको खुद के साथ रहना बहुत ज़रूरी है, राइट। थोड़ा आत्मचिंतन भी ज़रूरी है। अ, ज़्यादा से ज़्यादा रिवीजन इंपॉर्टेंट है। रिवीजन अपनी नोटबुक से करिए, जो आपने नोट्स बनाए हैं उससे करिए, किताबों से करिए। दिन भर यूट्यूब पे आपको नहीं रहना है।
यूट्यूब लाइव बिल्कुल अवॉइड करिए। YouTube live is a wastage of time. अगर आप उसी चीज़ को टू एक्स पर वन पॉइंट फाइव एक्स पर बाद में देखेंगे तो आपका समय बचेगा और समय आपका कीमती है, इसलिए यूट्यूब लाइव जाना बंद कर दो। वन पॉइंट फाइव एक्स और टू एक्स में बाद में आप देख लीजिए, वो आपके लिए ज़्यादा बेहतर है। मील्स को स्किप मत करिए। देखिए मील्स का एक रोल होता है लाइफ में, तो टाइम से टाइम खाना खाने से हमारे शरीर की फंक्शनिंग पे असर पड़ता है, राइट, उसकी एनर्जी पे फर्क पड़ता है। तो जो मील्स का एक नियत समय है, लगभग एक ऑन एन एवरेज सबका एक फिक्स टाइम होता है लगभग टेंटेटिव, उसी टाइम पे एग्जाम टाइम पे अक्सर लोग मील्स स्किप करते हैं। ये सब चीज़ें नहीं करनी है, अपने शरीर को ज़्यादा छेड़ो मत, ठीक है। ये सब चीज़ें करने का या इतना समय निकालने से ऐसा नहीं कि आपकी पढ़ाई डिस्टर्ब हो जाएगी, राइट। ये सब चीज़ें छोड़ो, अपने आप को बैलेंस रखिए। तो कोई मील्स स्किप नहीं करना और टाइम से लेना है, ठीक है। जो भी आप मील लेते हो, अगर आप लंच और डिनर करते हैं तो लंच और डिनर करिए, अगर आप ब्रेकफास्ट लंच डिनर करते हैं, जैसा चलता आया है उसको उस तरह से ही चलाइए। बहुत ज़्यादा लेट लपेट चार बजे खाएंगे, शाम को पाँच बजे खाएंगे, सब बंद करो, ठीक है। बी काइंड ऑफ दैट, उस तरह से अपने शरीर को लेके चलिए। स्लीप पैटर्न को डिसरप्ट मत करिए, राइट। जैसे आप लेट से आपका नॉर्मल एक स्लीप पैटर्न है कि आप इतने बजे सोते थे, इतना बजे उठते थे, और वो स्लीप पैटर्न का बहुत इंपॉर्टेंस होता है। अगर आपका एक फिक्स स्लीप पैटर्न है, फिक्स स्लीप शेड्यूल है कि आप लगभग कितने बजे बेड पे जाते हो, कितने बजे उठते हो, तो उस समय पर नींद आना आसान होता है क्योंकि हमारी बायोलॉजिकल क्लॉक सेट होती है उसके हिसाब से। तो स्लीप पैटर्न को बहुत डिसरप्ट मत करिए, जैसा चल रहा था अनटिल अनलेस जैसे आपके एग्जाम का जो शिफ्ट का टाइमिंग है वो उस समय पर है जहां पर आप पहले सोते थे, तो it's better to change that, try to change that कि आप उस समय एक्टिव स्टेट में रहें। जैसे सवा नौ बजे मान लिया आपकी शिफ्ट का टाइम है, जस्ट एज्यूम कर रहा हूं, तो आप कोशिश करो कि सवा नौ बजे आप एक्टिव रहो और पढ़ो। मॉक दो तो बेस्ट है, लेकिन मॉक देना भी लास्ट मोमेंट पे थोड़ा सा होता है ना, रिस्की होता है कि स्कोर कम आ गया तो आपका कॉन्फिडेंस गिर जाता है। तो व्हाट इज मोर इंपॉर्टेंट कि उस टाइम पे आप कुछ प्रैक्टिस कंटेंट जरूर करो। जैसे आपका सवा नौ से सवा दस की अगर शिफ्ट है फॉर एग्जाम्पल, तो उस पीरियड में you have to make sure कि यू आर सॉल्विंग क्वेश्चंस या सेक्शनल मॉक लगा रहे हो या मॉक्स कर रहे हो, सो दैट कि आप उस जोन में कहीं ना कहीं बने रहें, आपको उसकी आदत लगना शुरू हो जाए। एंड अगेन फिर से बोला मैंने, too much screen time, screen को हम अवॉइड नहीं कर सकते हैं। मेरी फाइट लगातार अपने आप से चलती रहती है कि मेरा स्क्रीन टाइम कितना है। I measure it every single minute कि मैं पर डे कितना फोन का इस्तेमाल कर रहा हूं, सो दैट अगर वो अवेयरनेस है तो I can take action. So every day I plan for my screen time, right. Like yesterday मेरा जो भी स्लीप टाइम था वो मुझे आज मालूम है कितना था। देन मैंने मॉर्निंग में अपने जो मेरी डायरी है उसमें मैंने मेंशन किया है कि आज मेरे को अपना स्लीप टाइम इतना ही रखना है, सॉरी स्क्रीन टाइम इतना ही रखना है, सो दैट कि अवेयरनेस है तो मैं उसको कंट्रोल करने की कोशिश तो करता रहूंगा। ये जद्दोजहद हमेशा चलेगी, but still if you have awareness कि आपको स्क्रीन टाइम कम रखना है तो आप कम से कम कुछ प्रयास करते रहेंगे तो नेचुरली थोड़ा सा ड्रॉप आपको मिलेगा, ठीक है। ये जरूरी है ताकि आप अपना फोकस मेंटेन रखें।
निगेटिव पीपल से दूर रखो, दूर रहो। वो लोग जो खाली ऊटपटांग बातें करते हैं कि यार कहाँ होगा सिलेक्शन, देखो मॉक में तुम्हारे नंबर तो आते नहीं थे, अब क्या एग्जाम दोगे। क्योंकि देखिए exam is all about giving your best, be best version of yourself on the exam day. तो अगर आप एग्जाम में अपना बेहतरीन प्रदर्शन नहीं कर पाए, जो भी बेहतरीन प्रदर्शन आपका हो, बेकार है, इन लोगों से दूर रहो, ठीक है। तो एग्जाम के बाद बात करेंगे, पहले मुझे बात नहीं करनी, कोई उल्टी पुल्टी बातें नहीं, अपने आप को पुश करिए यार अच्छा करने के लिए, ठीक है। तो ये अवॉइड था। अवॉइड में और भी है कि नए मॉक्स अवॉइड करिए। देखिए एग्जाम के करीब नए मॉक्स देने में रिस्क होता है। अगर लो स्कोर आता है देन वी बिलीव कि हम एग्जाम में भी अच्छा नहीं कर पाएंगे, क्योंकि वो रिसेंट मेमोरी होती है। साइकोलॉजी में एक टर्म होता है रिसेंसी बायस। रिसेंसी बायस का मतलब होता है कि जो रिसेंटली हुआ होता है उन चीज़ों का असर हमारी मेमोरी पे बहुत हैवी होता है, रिसेंसी बायस बोलते हैं इसको। तो नए मॉक्स का जो स्कोर होगा वो आपको बहुत इंपैक्ट करता है, आपको लगता है कि हमारा स्कोर खराब है वगैरह वगैरह। तो देखो जिन लोगों के लगातार मॉक में बहुत अच्छे स्कोर आते रहे हैं, जिन्हें ये फर्क नहीं पड़ता है कि एक नया मॉक देंगे और स्कोर खराब हो जाएगा, they can give mocks more and more. या वो लोग जो मॉक के स्कोर से ज़्यादा खुद को अटैच नहीं करते हैं, बट यूजुअली अटैचमेंट होता है because that's a number and आपको लगता है कि यही मेरा अल्टीमेट स्कोर एग्जाम में इसी के अराउंड रहेगा, तो वो थोड़ी सी निगेटिविटी क्रिएट करता है, इसलिए नए मॉक्स मत लगाओ। बट आप पीवाईक्यू मॉक्स दे सकते हो, राइट। तो पीवाईक्यू मॉक्स आप दे सकते हो, कब दे सकते हो? जब आपका शेड्यूल का जो भी टाइम है, जैसे एग्जाम का जो भी टाइम है कि इस टाइम पे आपका एग्जाम होना है, वहां पर आप पीवाईक्यू मॉक्स दो, तो पीवाईक्यू मॉक्स दे सकते हो। या आप सेक्शनल मॉक लगाओ, और आपको पीवाईक्यू मॉक भी नहीं देना है कि मैं किसी भी स्कोर से अपने आप को अटैच अभी नहीं करना चाहता हूं, तो जस्ट गिव सेक्शनल मॉक्स। अच्छा, स्ट्रैटेजी वीडियोस को यार आप अवॉइड करना शुरू कर दो, क्योंकि बिकॉज ये भी एक स्ट्रैटेजी वीडियो है, I am very sorry for that कि मैं बना रहा हूँ, बट देखिए आपको भी पता है कि जीवन में इतनी सारी स्ट्रैटेजी वीडियो देख के क्या ही हो गया है कमाल, ठीक है। तो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि देखो, मैं नहीं कर रहा हूँ मत देखो, बट लिमिटेड, बहुत कम, अवॉइड करो तो बहुत अच्छी बात है, बट अगर कुछ सेलेक्टिव गाइडेंस आपको चाहिए जिन भी मेंटर्स को आप फॉलो करते हो, देन कीप इट लिमिटेड. क्योंकि मैंने आपको एक और फ्रेमवर्क दिया था मोशन एंड एक्शन, अगर आपको याद हो नहीं याद हो तो मैं बता देता हूं। मैंने बोला था कि मोशन और एक्शन में एक चीज प्रॉब्लम होती है कि इंसान कई बार बस मोशन करते रहते हैं और उसको कंफ्यूज करते हैं कि एक्चुअल में एक्शन हो रहा है। जैसे आप पढ़ाई कर रहे हो मान लिया, तो आपको लगता है कि आप पढ़ रहे हो, लेकिन जैसे आपने एक वीडियो देखा स्ट्रेटजी वीडियो, तो वो मोशन है, ये कोई एक्शन नहीं। जैसे आप ये वीडियो देख रहे हो, ये मोशन है, एक्शन नहीं है। एक्शन का मतलब होता है सवाल लगाना, एक्चुअल कुछ आउटपुट, लाइक आपने क्वेश्चंस किए, प्रैक्टिस किए, रिवाइज किया, मॉक दिया, वो एक्शन है। स्ट्रेटजी वीडियो जो आप देख रहे हो इट्स जस्ट मोशन। तो मोशन को हम कई बार एक्टिविटी से कंफ्यूज करते हैं, लेकिन वो होती नहीं है, इसलिए इसको आप please and please and please की स्ट्रेटजी वीडियो कम से कम देखिए। नए लंबे वीडियो मत देखिए।
राइट? बिकॉज क्या होता है कि जितना आप लंबा वीडियो देखोगे आप उतना ही टाइम खराब करोगे अपना। आप बेहतर है सेल्फ रिवीजन पे फोकस करिए। इस फोमो फोमो में मत रहिए, फियर ऑफ मिसिंग आउट, कि अगर किसी टीचर ने कोई वीडियो डाला है तो वो देखना ही पड़ेगा क्योंकि उससे सवाल फंसेंगे ही फंसेंगे, ऐसा नहीं होता है। तो आप ये फियर ऑफ मिसिंग आउट में नए नए लंबे लंबे वीडियो मत देखिए, छोटे छोटे वीडियो देखिए या टू एक्स पे लगा के वीडियोस को देखिए जो समय कम ले, और चारों सब्जेक्ट में अपना टाइम आपको डिवाइड करना है, ये नहीं कि बस मैथ्स ही देखे जा रहे हैं, ठीक है, या रीजनिंग ही देखे जा रहे हैं। तो डिवाइड करिए अपना टाइम कि सारे सब्जेक्ट्स को आप अटेंशन दें, राइट। तो नए लंबे वीडियो अवॉइड करिए। डू में बहुत इंपॉर्टेंट है देखिए एक्सरसाइज और वॉक। अगर आप एक्सरसाइज नहीं कर सकते तो आप कम से कम वॉक करिए, ठीक है। एटलीस्ट आपको कोशिश करनी है कि अगर आप वॉक कर रहे हैं तो आप 30 टू 45 मिनट्स का वॉक तो एटलीस्ट करो ही। वॉक का मतलब ये नहीं होता है कि घर में बिना मन के चल रहे हैं, नहीं, किताब लेके ऐसे पढ़ रहे हैं और घर में घूम रहे हैं, इसको वॉकिंग नहीं मानता हूं मैं। वॉकिंग का मतलब है किताबें घर पे, मोबाइल चाहो तो रख दो घर पे और निकल जाओ, वॉक करो सिर्फ नेचर में। Do not listen to anything, कुछ नहीं करना है, जस्ट वॉक करना है, राइट। तो 30 टू 45 मिनट्स वॉक, जहां पर आपका माइंड भी रिलैक्स हो रहा हो। आप ऐसा नहीं कि वहां पर भी कंज्यूम कर रहे हो कंटेंट, नहीं, just leave yourself, get yourself bored. आप भले ही बोर हो गए जाते जाते, कोई बात नहीं, लेकिन 45 मिनट, 30 से 45 मिनट ऐसा टाइम रखिए। आपके माइंड को रिलैक्सेशन चाहिए और थोड़ा बॉडी में मूवमेंट होगा। या फिर आप एक्सरसाइज कर लीजिए 30 minutes, that's also good thing. जो भी आपको सुटेबल लगे वो करिए। मेडिटेट करिए 15 से 30 मिनट। शरीर का ख्याल तो यहां से हो गया, दिमाग का ख्याल कहां से होगा? उसके लिए मेडिटेशन जरूरी है। और मेडिटेशन का मतलब देखिए, शांति से बैठो, आंख बंद करो, ब्रीद इन ब्रीद आउट, और आप अपनी ब्रीथ पर, सांस जो है इस पर अपना अटेंशन रखो, आंखें बंद रखो। 15 से 30 मिनट कोशिश करो, 15 मिनट ही कर लो, अभी कोई दिक्कत नहीं है, बट करो। दिमाग में 75 ख्याल है, आने दो, आपका फोकस सांस पे होना चाहिए। आप ये चीज अगर सुबह उठते ही करना शुरू कर दो, फ्रेश होने के बाद नहा लो, नहा के बाद बैठ जाओ, करो, you will find the benefit, you will find कि आपका दिमाग थोड़ा बेहतर स्थिति में है। ये आप खुद करके देख लीजिए। तो एग्जाम के टाइम पे हमें अपने माइंड का ख्याल रखना भी जरूरी है, तो जरूर मेडिटेट करिए। Chanting is also very helpful, right. जो भी आप चैंटिंग जानते हैं, मेरा कोई रिकमेंडेशन नहीं है, डिपेंड्स, तो you can chant also, close your eyes. कुछ लोगों के लिए मेडिटेशन बहुत मुश्किल होता है, then you can chant, right. आप चैंटिंग करो 15 से 20 मिनट, वो भी एक अच्छी चीज़ है जिससे आपको मदद मिलेगी। आंखें बंद करो, कोई भी चीज़ चैंट करो जो, जो भी आपको अच्छा लगे, kind of that also helps. And stay hydrated, पानी पीने का ख्याल रखिए, पानी पीना भूलिए मत, शरीर को पानी से बहुत मदद मिलती है, तो स्टे हाइड्रेटेड, समय समय के अंतराल पे पानी वगैरह पीते रहिए, ठीक है।
आ, एक और चीज़ देखो, ये स-, ये समय ज़्यादा से ज़्यादा रिवीजन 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 का है, ताकि जो चीज़ें आपने पढ़ी हैं एटलीस्ट उनका इस्तेमाल हो। बहुत सारी नई चीज़ें पढ़ने के चक्कर में पुरानी चीज़ें ही याद नहीं रहे। अक्सर बच्चों का ये कंप्लेन होता है एग्जाम के बाद यार कि काश हमने नई चीज़ें रिवाइज, नई चीज़ें पढ़ने के बजाय जो चीज़ें पढ़ी थी उसको रिवाइज कर लेते एग्जाम टाइम पे। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपका मेजर फोकस अभी रिवीजन रिवीजन एंड रिवीजन है। रिवीजन में मैं प्रैक्टिस की बात भी कर रहा हूँ कि रिवीजन थ्रू प्रैक्टिस क्वेश्चंस लगाना भी एक रिवीजन का फॉर्मेट है। तो रिवीजन ही करना है ज़्यादा से ज़्यादा, बहुत ज़्यादा नए कंटेंट के पीछे आपको भागने की ज़रूरत नहीं है। दिस बाकी आ, आप कमेंट करके बताइएगा अगर कुछ और सवाल हैं, कुछ और चीज़ें आप मुझसे जानना चाहते हैं तो। And everyone thank you, thank you for watching this video. I hope you liked it. आपके जो भी फॉलोअप क्वेश्चंस हैं आप कमेंट में डाल सकते हो। बहुत बहुत धन्यवाद जुड़ने के लिए, आप सभी को ऑल द बेस्ट। बाकी कोई भी हेल्प अगर आपको मुझसे चाहिए आप कमेंट में लिख सकते हैं। धन्यवाद।